इस वक्त बड़ी खबर बोपाल से आ रही है भारती जंता पाइटी को बड़ा जटका लगा है तेंदु खेड़ा बोहानी से दो बार के बिधायक संजेश शर्मा ने कॉंग्रेस जॉइन कर लिया है संजेश शर्मा पहले कॉंग्रेस में ही थे भाच्वा में शामिल होने के बाद उन्हें तेंदु खेड़ा से टिकेट मिली थी और जीतने के बाद वे बिधायक बने कॉंग्रेस लगातार उनके घर बापसी की कोशिश कर रही थी किदर चर्चा ये थी कि ओशंगाबाद सांस राओ दे प्रताप सिंग तेंदु खेड़ा से भाच्वा प्रत्याशी होंगे भाच्वा प्रत्याशी होंगे भाच्वा प्रतिस चुनाव समीती की बेटक में फाइनल लिस्ट बन जाने के बाद संजेश शर्मा ने ये बड़ा कदम उठाया है बतादे कि सांसाद राओ राओ दे प्रताप सिंग कॉंग्रेस से तेंदु खेड़ा के बिधायक बने इसके बाद कॉंग्रेस से ही सांसत का चुनाव लड़ा और जीत भी हासिल की लेकिन बाद में कॉंग्रेस को छोड़ कर चुनाव से पहले भाच्वा में शामिल हो गए और भाच्वा के टिकेट पर लोकसभा का चुनाव जीता इस प्रकार उनकी छबी जिताव पृत्याशी की है। कहा जा रहा है कि राओद्य प्रताप सिंग फिर से बिधान सवा में आने चाहते हैं ताकि वे सिवराज सरकार में मंत्री बन सकें।